कोरोना के बाद अब H3N2 वाइरस यानि इन्फ्लूएंजा वाइरस ने पैर पसारने शुरू कर दिये हैं H3N2 वाइरस से देश में अब तक 6 लोगों की मौत हो गई है सूत्रों के मताबिक करनाटक, पंजाब और हर्याना में H3N2 वाइरस से मौत की पुष्टी हुई है हलाकि H3N2 से मौत की वज़ा का पता लगाने के लिए और जाच की फिलहाल जरूरत है दूसी दरफ करनाटक के हासन में एक व्यक्ती की H3N2 वाइरस से मौत की पुष्टी हुई है मौत की पुष्टी हुई है मौत की पहचान H गौडा के तौर पर हुई है वो 82 साल के थे, उन्हें 24 फरवरी को अस्पताल में भरती कराया गया था एक मार्च को उनकी मौत हो गई इसके बाद उनके सैंपल टेस्टिंग के लिए भेजे गए थे 6 मार्च को आई रिपोर्ट में H3N2 की पुष्टी हुई H3N2 इंफ्लूएंजा के प्रकोप ने पूरे देश में चिंता बढ़ा दी है इंफ्लूएंजा के मामले ऐसे वक्त पर सामने आ रहे हैं जब 3 साल बाद देश कुरोना महमारी से उबर पाया है बच्चे और बुज़ोर्ग तेजी से इस वाइरल की चपेट में आ रहे हैं डॉक्टर्स के मताबिक इंफ्लूएंजा के जादा तर मरीजों में एक जैसे लक्षन पाये गए हैं जैसे खांसी, गले में संक्रमन, शरीर में दर्ग और नाक से पानी आना इसे लेकर मेडिकल एक्सपर्ट्स एलर्ट मोड में आ गये हैं वो इसके प्रकोप से नपटने के लिए दिशा निर्देश और सुझाव दे रहे हैं जहां एम्स के पूर डारेक्टर डॉक्टर रंदीग गुलेरिया ने कहा कि H3N2 एक प्रकार का इंफ्लूएंजा वाइरस है जिसके मरीज हर साल इस समय सामने आते ही हैं यह ऐसा वाइरस है जो समय के साथ म्यूटेट होता है डॉक्टर गुलेरिया का कहना है कि यह इंफ्लूएंजा वाइरस ड्रॉपलेट्स के जरिए कोविट की तरह ही फैलता है सिर्फ उन लोगों को साफधान रहने की जरूरत है जिन्हें पहले से यह बिमारी है प्रभावित करता है जबकि H3N2 उपरी रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट को प्रभावित करता है जैसे बुखार, खासी, सर्दी, गले, नाक और आखों में जलन का लंबे समय तक बने रहना दरसल दोनों के लक्षन समान हैं और यह तेजी से फैल रहा है वहीं कुछ निजी अस्पिताल H3N2 के लिए टेस्ट भी कर रहे हैं लेकिन डॉक्टरों का कहना है कि यह जाँच अनावश्यक और महंगी है क्योंकि इसके टेस्ट सरकारी अस्पितालों में नहीं किये जा रहे हैं प्राइवेट हॉस्पिटल H3N2 की जाँच के लिए 6,000 रुपे तक चार्ज कर रहे हैं ऐसे समय पर आपने वो कहावत को सुनी ही होगी प्रिवेंशन इस बेटर देन क्योर तो आप भी इस इंफ्लूएंजा वाइरस से बचाव के लिए जो भी दिशा निर्देश दिये गए हैं जैसे कि फिजिकल डिस्टेंस मेंटेंट करना, मास्क पहनना और बार-बार हाथों को दोना ये आप करते रहे हैं और हम उमीद करते हैं कि आप इस इंफ्लूएंजा वाइरस का शिकार ना हो इसके साथ ही आप इसकी वैक्सीन भी लगवा सकते हैं H3N2 वाइरस के उपर और जानकारी के लिए आप मीछे कॉमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं इसके अलावा अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इससे जादा से जादा लाइक और शेयर कीजिए और हमारे चैनल खबर बेबात को सब्स्राइब करना ना भूले आज के लिए इस वीडियो में इतना ही बने रहें खबर बेबात के साथ